Hey guys, welcome back to my channel. और आज से हम TypeScript का लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं और आज से हम डिस्कस करेंगे TypeScript लैंग्वेज क्यों ये इंट्रोड्यूस की गई है और बहुत कुछ सीखेंगे ताकि आप रिएक्ट में और जितने भी Node.js की एप्लीकेशंस होती हैं उनमें आप TypeScript का इस्तेमाल कर सकें। And it is very handy. So without any further delay let's get started. So guys, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने अपना V S Code editor open कर लिया है। आप V S Code editor के बजाय आप जो भी एडिटर प्रेफर करते हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई भी मनाही नहीं है। तो हम कुछ चीज़ों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे guide dot T X T file बनाई है और सिंस ये Lecture 1 है तो ये Lecture 1 फोल्डर मैंने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है जिसमें मैं इसको अपने कोड को रखूँगा और इसको मैं अपने गिटहब पे भी डाल दूँगा और इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा ताकि आप अगर ड्यूरिंग कोड आप चीज़ों का रेफरेंस करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने कुछ कंटेंट ले रखा है जिसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और हम देखेंगे कि बेसिकली क्या-क्या चीज़ें हम <coughs> कवर करेंगे पहले लेक्चर में। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पहला मैंने लिख रखा है कि हम लोग डिस्कस करेंगे कि TypeScript क्या है और क्यों ये इंट्रोड्यूस की गई है फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज़ how to install, हम कैसे इसको इंस्टॉल करेंगे और अपना पहला कोड भी लिखेंगे ये भी देखेंगे। उसके अलावा Variables क्या होते हैं, Types क्या होते हैं TypeScript में, वो भी हम डिस्कस करेंगे। और उसके अलावा बाकी हम Functions भी देखेंगे और Variables का उसमें इस्तेमाल भी करेंगे। सो, इतनी चीज़ें we are going to cover it. So let's cover everything one by one. Okay, तो पहले हम बात करते हैं कि TypeScript होती क्या है। अगर TypeScript की मैं बात करूं तो TypeScript is a programming language. TypeScript एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ओके, जो कि सुपर सेट है, सुपर सेट ऑफ JavaScript. ओके, अब सुपरस्क्रिप्ट का क्या मतलब होता है? सुपरस्क्रिप्ट का मतलब होता है कि उसका प्रेडिसेसर यानी कि फादर, अगर मैं एग्जांपल दूं तो फादर और फादर के बाद चाइल्ड। ओके, तो चाइल्ड जो है वो सुपर सेट हुआ किसका? फादर का। ओके, सिमिलरली अगर मैं फ़ोन्स के बारे में बात करूं तो आईफोन पहले 12 था, देन आईफोन 13 हो गया अभी। Okay, so iPhone 13 is a super set, okay, super set of iPhone 12। So similarly TypeScript जो है वो सुपर सेट है JavaScript की। अब सुपर सेट का मतलब अगर आपको समझ में आ गया होगा दैट इज़ वेरी गुड। अब इसको क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था, तो कुछ कमियों, कमियां थी JavaScript में, उनको मैनेज करने के लिए हमने TypeScript का इंट्रोड्यूस किया। और TypeScript क्या है? ओपन सोर्स है। TypeScript ओपन सोर्स है और ये मेंटेन की जाती है किससे, किसके थ्रू? माइक्रोसॉफ्ट के थ्रू। माइक्रोसॉफ्ट जो है वो इसका मेंटेनर है। <coughs> आप गूगल कर सकते हैं गिटहब पे और आपको ये TypeScript की जो भी चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे एक्सेस में मिल सकती हैं। ओके, इसके अलावा क्या है, TypeScript एक स्टैटिक टाइप लैंग्वेज है। ओके, स्टैटिक टाइप लैंग्वेज का क्या मतलब है? स्टैटिक टाइप का क्या मतलब है? जैसे कि हमें पता है कि जब हम JavaScript की कोई फाइल बनाते हैं तो उसमें हमें पता है कि जब हम लेट या फिर कॉन्स्ट का इस्तेमाल करते हैं तो इससे क्या होता है कि हम कोई भी जो भी टाइप होता है, जैसे नंबर टाइप होता है, हम किसी भी let a equal to twelve लिख दिया मैंने, ट्वेंटी थ्री लिख दिया। अब ए को मैं स्ट्रिंग भी कर सकता हूँ JavaScript में, बट सिंस यहाँ पे ये स्टैटिक टाइप है तो यहाँ पे आपको क्या बताना पड़ेगा कि ये एक नंबर टाइप है या कैसा है। जैसे जावा में हम लोग इंट का इस्तेमाल करते हैं, फ्लोट फ्लोट वेरिएबल का इस्तेमाल करना होता है तो हम फ्लोट उसको बनाते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे आप एक्सप्लिसिटली बताते हो कंपाइलर को कि भाई ये वेरिएबल जो ए है ये एक नंबर टाइप का है कि ये सिर्फ नंबर ही को ले सकता है। तो ये जो होती हैं ये स्टैटिक टाइप होती हैं। तो डायनेमिक टाइप लैंग्वेज JavaScript है और ये स्टैटिक टाइप है। अभी स्टैटिक टाइप को क्यों इंट्रोड्यूस किया गया ये भी हम भी डिस्कस करने वाले हैं एग्जांपल के थ्रू। ओके, तो आई होप इतनी चीज़ें आपको कवर कर दी गई होंगी कि TypeScript क्या है और TypeScript क्यों इंट्रोड्यूस किया गया है। कुछ कमियों जो JavaScript में थी उनको दूर करने के लिए TypeScript का बेसिकली इस्तेमाल किया जाता है। <coughs> ओके, नाउ लेट्स सी कि क्यों ये इंट्रोड्यूस की गई है TypeScript. ओके, सो सपोज मैं एक फंक्शन बनाता हूँ। ओके, सपोज मैंने यहाँ पे एक एक फाइल बनाई मैंने lecture one dot J S. Okay, मैंने एक JavaScript फाइल बनाई। अब सपोज मैंने यहाँ पे एक फंक्शन बनाया सम। ओके, मैंने कहा कि भाई ए कॉमा बी, ओके, जो कि क्या करेगा, रिटर्न करेगा ए प्लस बी, यानी कि दो नंबर्स को यस इनपुट कराएंगे हम इसको और ये क्या करेगा, रिटर्न करा देगा दोनों का सम। अब सपोज आपने यूज़र से क्या लिया, यूज़र से दो इनपुट लिया, sum five four comma five. अब अगर फोर कॉमा फाइव इनपुट लिया तो ये रिटर्न क्या कर देगा, नाइन। अब यूज़र को तो कुछ पता नहीं, अब बाय मिस्टेक यूज़र ने अगर यहाँ पे स्ट्रिंग डाल दिया, ओके सम, तब भी तो ये सम एडिट ऐड कर देगा। अब इसका आउटपुट क्या आएगा, तो ये कॉन्कैटिनेट कर देगा, अब आएगा फाइव सम। बट हमारी रिक्वायरमेंट क्या थी कि हमें सिर्फ नंबर को ही इनपुट कराना है और नंबर का ही सम देना है, ना कि हमें <coughs> स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेट करानी है। तो इन सब चीज़ें, अब ये क्या है, ये एक बग क्रिएट हो गया। ओके, मैं एक सिंपल सा छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, ये एक बग क्रिएट हो गया। तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए TypeScript को क्या बनाया गया, एक स्टैटिक टाइप लैंग्वेज बनाई गई, जिसमें हम क्या करेंगे कि हम सम में ये चीज़ एक्सप्लिसिटली बताएंगे कि ये सिर्फ नंबर ए जो है ये सिर्फ नंबर को लेगा और बी जो है बी भी, भी किसको लेगा, सिर्फ नंबर को ही लेगा।
यानी कि ये दो जो हैं, जैसे फाइव और सम दिया तो फाइव और सम को ये इनपुट ही नहीं लेगा। तो इस वजह से जो है TypeScript को इस्तेमाल किया जाता है और ये एक स्टैटिक लैंग्वेज है। I hope ये स्टैटिक का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा कि ये क्यों इस्तेमाल किया जाता है। ओके, अब बात करते हैं कि कैसे हम इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इंस्टॉल करने के लिए पहले आपको गूगल पे जाना है। अब मैं उसको जा कर के आपको दिखा नहीं रहा हूँ, वहाँ पे आपको सर्च करना है Node.js और इसको इंस्टॉल कर लेना है फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज़, आपको गिट इंस्टॉल कर लेना है। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। गिट आपको गिट की वेबसाइट पे मिल जाएगा। अगर आप विंडोज़ का इस्तेमाल करते हैं तो विंडोज़ में आपको गिट बैश मिल जाएगा। ओके, गिट बैश भी इसमें इंस्टॉल हो जाता है। ठीक है, तो जैसे ही आप गिट बैश इस्तेमाल कर लेंगे, आपको एक कमांड रन करनी है। क्या कमांड है वो? Npm install TypeScript, globally हमको इंस्टॉल करना है, डैश जी। अब इस कमांड का क्या मतलब है? ये कमांड क्या करेगा, जो npm डायरेक्टरी होती है वहाँ से TypeScript पैकेज को ये आपके सिस्टम में लोकल जो भी आपकी रिपोजिटरी है उसमें ये ग्लोबली आपको इंस्टॉल कर देगा। अब ये इंस्टॉल जब कर देगा तो इससे क्या होगा कि जो TypeScript है वो आपको आपके हर एक प्रोजेक्ट में अवेलेबल हो जाएगी। ओके, और इसको चेक कैसे करेंगे कि हमारी TypeScript इंस्टॉल हो गई है, तो इसके लिए कमांड है T S C dash V। तो ये बताएगा कि वर्जन, किस वर्जन का आप इस्तेमाल कर रहे हैं TypeScript के। जैसे अभी तो मैं फोर, अगर मैं यहाँ पे TypeScript को लिखूँ मैं T X C slash V, तो आप देख सकते हो, आ, एक मिनट, लेट्स सी कि ये यहाँ पे क्या एरर आ रहा है। ओके, मैं बैश में कर लेता हूँ इसको। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ T S C dash V C, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या बता रहा है, वर्जन 4.5.4, यानी कि <coughs> ये TypeScript मेरे में 4.5 का इस्तेमाल हो रहा है। आप अगर आप एक्स्ट्रा में देखोगे तो आपके पैचेस मिल जाएंगे, तो ये 4.6.4 भी हो सकता है, तो <coughs> इससे आपको घबराना नहीं है। तो आई होप इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि कैसे हमको इंस्टॉल करना है। फिर से मैं कमांड की बता रहा हूँ, गूगल पे जाना है, Node.js सर्च करना है, उसको इंस्टॉल कर लेना है, गिट को इंस्टॉल कर लेना है। और अगर आपके में पास npm नहीं है तो npm भी इंस्टॉल कर लेना है आपको। ठीक है, उसके बाद आपको एक कमांड रन करना है कमांड लाइन में, run command on command line npm install dash g, g मतलब ग्लोबली TypeScript. और जब ये इंस्टॉल हो जाए उसके बाद आपको एक कमांड राउंड रन करना है T S C dash V, जिससे आपको वो वर्जन बताएगा। अगर ये वर्जन बताने लगे इसका मतलब है कि TypeScript आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो चुकी है। आई होप इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि अभी तक मैंने जो जो भी चीज़ें डिस्कस करी हैं। ओके, सो गाइस आई होप जितनी चीज़ें मैंने यहाँ पे अभी तक डिस्कस करी हैं ये आपको समझ में आ चुका होगा कि TypeScript क्या है, कैसे इंट्रोड्यूस, क्यों इंट्रोड्यूस किया गया है, कैसे इंस्टॉल करना है। और इंस्टॉल करने में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट डाउन कर सकते हैं, मैं आपको रिस्पॉन्स दूंगा एज सून एज पॉसिबल। अब हम देखते हैं कि TypeScript को हम कैसे रन कराएंगे। जब हम इंस्टॉल कर लेंगे अपनी सिस्टम में TypeScript को, तो हम कैसे इसको रन कराएंगे, कैसे अपनी फ़ाइल को कंपाइल कराएंगे, तो इन सब चीज़ों को हम देखने वाले हैं। सबसे पहले <clears throat> मैं एक चीज़ आपको और बता दूं, जो TypeScript फाइल होती है उसका जो एक्सटेंशन होता है या फिर सिंटैक्स एक्सटेंशन होता है वो डॉट टी एस होता है या फिर डॉट टी एस एक्स होता है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको टी एस एक्स बोलो या टी एस बोलो। ओके, सो आई होप इतना आपको क्लियर हो गया होगा। जैसे JavaScript में जे एस होता है, वैसे ही TypeScript में टी एस या टी एस एक्स होता है। ओके, <clears throat> एक चीज़ और, TypeScript जो है सुपर सेट है JavaScript का, तो TypeScript जो है कहीं रन नहीं होती, मतलब कहीं रन इन द सेंस कि आप इसको ब्राउज़र में डायरेक्टली रन नहीं कर सकते हो या फिर आप नोड में भी आप इसको डायरेक्टली रन नहीं कर सकते हो। ये क्या करता है, TypeScript जो होता है, TypeScript कंपाइलर इसको कंपाइल करता है जेएस फाइल में, जिसको हम लोग फर्दर इसको बाद इस्तेमाल करते हैं। <clears throat> तो हम ये देखेंगे कि हम कैसे फाइल को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस फाइल को इस्तेमाल करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि हम TypeScript में कई सारी कॉन्फ़िगरेशंस कर सकते हैं। तो कॉन्फ़िगरेशन मतलब क्या होता है कि मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। अब उसके लिए क्या कर सकते हैं हम, उसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे T S C dash dash init. जैसे ही मैं यहाँ पे इनिट क्लिक करूँगा, वैसे आप देख सकते हो यहाँ पे एक T S config dot JSON file बन गई है। <clears throat> इस T S config dot JSON file में कई सारी चीज़ें होती हैं जिसको हम लोग अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं कि आपको क्या चीज़ें चाहिए, क्या चीज़ें नहीं। कॉन्फ़िगरेशन फाइल है ये। कॉन्फ़िगरेशन मतलब आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। TypeScript आपको किस पर्टिकुलर ये सिंटैक्स में चाहिए, जैसे आपको 2016 लिखा है, यहाँ पे आप 2017 कर सकते हैं, तो ये ई एस 2017 के वर्जन को फॉलो करने लगेगा। उसी तरीके से मॉड्यूल आप बता सकते हो कि ई एस सिक्स मॉड्यूल को फॉलो करें, ई एस सिस्टम मॉड्यूल को फॉलो करें, या कॉमन जे एस को फॉलो करें। रूट डायरेक्टरी क्या होगा, एंट्री पॉइंट क्या होगा, पाथ क्या होगा, टाइप्स क्या होंगे, बहुत सारी चीज़ें हैं <coughs> जिसको आप अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंगली कॉन्फ़िगर कर सकते हैं TypeScript में। तो आई होप इतना आप समझ चुके हैं कि टी एस कॉन्फ़िग फाइल का क्या काम है बेसिकली और इसको हम लोग कैसे इनिशलाइज कर सकते हैं। ओके, सो अब हम देखते हैं अपने पहले कोड को लिखते हैं, पहले कमांड को लिखते हैं और हम देखेंगे कि हम कैसे इसको कंपाइल करेंगे TypeScript में। ओके, सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक console dot log hello subscribers.
ओके, और मैंने यहाँ पे एक बनाया let a equal to thirteen. Okay, अब TypeScript में एक खासियत होती है। TypeScript में क्या खासियत होती है, अगर मैंने एक सपोज वेरिएबल डिक्लेयर किया और उसको मैंने कोई भी उसको असाइन नहीं किया तो वो क्या करेगा, ऑटोमेटिकली ए को एक अपना एक डेटा टाइप होता है, उसका टाइप होता है एनी। एनी का मतलब कोई भी एक एनी टाइप होता है वो उसको असाइन कर देगा। लेकिन अगर आप इसी को थर्टीन करते हो असाइन तो ये इम्प्लिसिटली इसको रिकॉग्नाइज कर लेगा और इसको एज अ नंबर ट्रीट करेगा। तो आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। और इसको हम स्टैटिक टाइप कैसे बना सकते हैं? स्टैटिक टाइप बनाने के लिए आप इसमें क्या कर सकते हैं, आप इसमें इसके पर्टिकुलर वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने दे दिया 24। अब सी में आप स्ट्रिंग नहीं इनिशियलाइज कर सकते हो। जैसे आप इनिशियलाइज करोगे ये आपको एरर देने लगेगा। और ये देखिए, ये कंपाइल करने से पहले, मतलब अब हमने कोड को रन कराने से पहले ही ये इन्फर, इन्फर कर रहा है मेरे को कि भाई ये सी जो है ये इसमें एरर है और ये लिखा है type string is not assignable to type number, यानी कि टाइप नंबर में आप टाइप स्ट्रिंग को असाइन नहीं कर सकते हो। तो इसी वजह से ये यही चीज़ जो होती है, यही चीज़ स्टैटिक टाइप कहलाती है। आ, आप ये काम JavaScript में कर सकते हैं, बट यहाँ पे आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे TypeScript आपके ऊपर चिल्लाने लगेगा कि भाई सी जो है एक नंबर टाइप का है, ना कि स्ट्रिंग टाइप का। तो आप इसमें नंबर को असाइन करिए। ओके, <clears throat> तो आई होप इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम इसको कंपाइल कैसे कराएंगे, तो कंपाइल कराने से के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम पहले अपनी लेक्चर फोल्डर में जाएंगे और मैं यहाँ पे लेक्चर फोल्डर में आ गया। अब मैं यहाँ पे लिखूँगा टी एस सी और index dot T S x. जैसे ही मैं यहाँ पे लिखूँगा ये कंपाइल करके एक JavaScript फाइल को स्पिट आउट करेगा। ओके, अभी मैं देखता हूँ, अभी इसने कंपाइल किया। आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक JavaScript फाइल को इसने स्पिट किया और इसमें आप देख सकते हो कि इसने ए बी सी को इनिशियलाइज किया हुआ है। <clears throat> ओके, सो अब इस JavaScript फाइल को आप इस्तेमाल कर सकते हो अपने इंडेक्स फाइल में या फिर जहाँ भी इस्तेमाल करना हो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो और इसके थ्रू आप अपने कोड को रन करा सकते हो। तो आप देख सकते हो कि TypeScript क्या करता है, TypeScript के क्या-क्या एडवांटेजेस हो गए। एक तो ये कि ये less buggy, second more cleaner code, more cleaner code होगा आपका। तीसरा, तीसरा क्या हो सकता है, तीसरा क्या है कि भाई ये एक इन्फरेंस देता है, ओके, बिफोर कंपाइलेशन, यानी कि ये इन्फर कर देता है कि भाई क्या एरर हो सकती है, क्या बग हो सकता है। ओके, तो इन सब चीज़ों के की वजह से ही TypeScript को यूज़ किया, इनिशियलाइज किया गया। अब सपोज आप किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो आप जब किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो आपके कोड में 500 लाइन्स है। 500 लाइन है, आपके बाद उसने अपने 100 लाइन्स और ऐड करी 600 हो गई। तो आपको बार बार जो है इसको देखने के लिए क्या करना पड़ेगा T S C index dot J S बार बार रन कराना पड़ेगा। इसको अवॉइड करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको वॉच मोड में चला सकते हैं। वॉच मोड का मतलब क्या होता है कि ये जैसे ही टी एस एक्स फाइल में आप कोई चेंज करके इसको सेव करोगे <clears throat> वॉच मोड इसको डिटेक्ट करेगा और तुरंत आपकी फाइल को कंपाइल करके index dot J S file में जितना भी लेटेस्ट कोड है उसको आप उसको थ्रो आउट और प्रिंट कर देगा उस वहाँ पे। तो आई होप इस चीज़ को भी आप समझ गए होंगे। अब आपको मैं रन करा के भी दिखा दूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पे इसको वॉच मोड में चलाया, उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये कंपाइल करेगा। ओके, अभी दिखा रहा है कि ज़ीरो एरर, बट जैसे ही मैं इसको में से एक कोड को हटाऊंगा और इसको सेव करूंगा तो वैसे ही ये फाइल को डिटेक्ट करेगा और चेंजेस अकॉर्डिंगली कर देगा। तो आई होप इतना आपको समझ में आ गया होगा कि TypeScript को हम कैसे रन कराएंगे और क्या-क्या चीज़ें हम इसमें करेंगे। तो सेकेंड पॉइंट भी हमारा क्लियर हो गया है। अब बात करते हैं TypeScript में हम Variables और Types कैसे होते हैं। तो Variables जैसे हम JavaScript में हमारे पास होता है लेट, कॉन्स्ट, वेर, उसी तरीके से आप TypeScript में भी इस्तेमाल करोगे, लेकिन TypeScript में क्या बताओगे आप, आप TypeScript में पहले से ही उसको एक्सप्लिसिटली बताओगे कि ये किस टाइप का होने वाला है। So suppose let a equal to, अगर मैंने इसको दिया नंबर टाइप और बोला कि ये थर्टीन हो गया, ठीक है। अब आप थर्टीन में वन थ्री फोर कर सकते हैं, लेकिन आप थर्टीन में स्ट्रिंग नहीं डाल सकते। जैसे ही आप स्ट्रिंग डालोगे वैसे ही कहेगा ये भाई ये काम नहीं कर सकते हो आप, क्योंकि ये एक नंबर टाइप का है। उसी तरीके से <clears throat> कॉन्स्ट मैंने दिया बी और मैंने बोला ये एक स्ट्रिंग टाइप है जिसमें मैंने दिया कि हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अब बी में पहली चीज़ ये कॉन्स्ट है, ठीक है, आप इसको दोबारा रीअसाइन नहीं कर सकते हो। जैसे आप रीअसाइन करोगे ये क्या करेगा, ये एरर बता देगा कि भाई थर्ड फाइल में can not assign B because it is a constant. तो आप देख सकते हैं कितना क्लियर और क्लियर हमको आंसर एरर मिल रहा है, जिसकी वजह से TypeScript अब बहुत ही ज़्यादा ग्रो कर रही है। तो आई होप इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि TypeScript में कैसे हम नंबर डिफाइन करेंगे, कैसे हम स्ट्रिंग डिफाइन करेंगे, जिसकी वजह से TypeScript क्या है, एक बहुत ही मतलब क्लियर लैंग्वेज है as compare to JavaScript. JavaScript भी बहुत ही अच्छी लैंग्वेज है, आई एम नॉट सेइंग कि JavaScript is bad, but Java TypeScript enhances the features of JavaScript. जो भी बगी कोड होते हैं उसको मोर और मोर क्लियर बनाने के लिए हम TypeScript का इस्तेमाल कर सकते हैं।
अभी बात करते हैं हम Types हो गए, Types का भी मैंने समझ लिया कि Types कैसे हम इस्तेमाल करने वाले हैं। TypeScript में जैसे JavaScript में कई सारे JavaScript के Types होते हैं, वही सारे TypeScripts होते हैं, बस कुछ TypeScript में चीज़ें इन्हेंस की गई हैं। जैसे TypeScript में एक आ गया है आपका एनी, एनी टाइप आ गया है, एक एनी टाइप आ गया है, अननोन आ गया है, जो कि मतलब हम आगे चल के अपने लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे सारी चीज़ों का। बट बेसिक फंडा आप ये समझ लो कि TypeScript में हम लोग स्टैटिक टाइपिंग को हम कैसे उसको दिखाएंगे। तो I hope इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करते हैं Functions की। फोर्थ पॉइंट है हमारा Functions. हम Functions को कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन सा फंक्शन कैसे इस्तेमाल करना है। तो जैसे हमें पता है कि JavaScript में हम फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं, ए बी सी लिया मैंने, सम लिया और हमने दिया ए कॉमा बी, ठीक है। और इसके बाद हमें क्या करना है, रिटर्न कराना है ए प्लस बी। तो ये कोड मैंने लिखा, ठीक है। अभी आप देख सकते हो कि मैंने क्या बताया था कि अगर ए जो है आपने इसको कोई भी रेफरेंस, कोई भी एक्सप्लिसिटली नहीं बताया कि भाई ये नंबर टाइप का है या स्ट्रिंग टाइप का है, तो TypeScript उसको एज अ एनी टाइप इसको समझने लगता है, ठीक है। एनी का मतलब है कोई भी वैल्यू आप उसमें ले सकते हो, या आप उसमें स्ट्रिंग ले सकते हो, आप उसमें जैसे JavaScript में कोई भी वैल्यू आप किसी पर्टिकुलर वेरिएबल को असाइन कर सकते हो, वैसे ही ए में ये एक एनी टाइप है तो इसमें कोई भी टाइप का वेरिएबल आप इसको असाइन कर सकते हो। अगर आपने एक्सप्लिसिटली, एक्सप्लिसिटली नहीं बताया है TypeScript को तो वो एज अ उसको एनी टाइप ही लेगा। <clears throat> तो सपोज मैंने आपको एक कोड दिया, ठीक है। अभी मैं TypeScript का आपको एक चीज़ समझाने वाला हूँ कि TypeScript क्यों इतनी ज़्यादा फेमस हुई है। देखिए, अगर मैं TypeScript JavaScript में मैं एक फंक्शन बनाऊँ, मैं बोलूँ कि उसमें आपको दो नंबर्स को सम कराना है, ठीक है, यूज़र से इनपुट लेना है और दो नंबर सपोज सम कराने हैं। अब आपने बोला कि भाई यूज़र ने आपको दिया sum console dot log sum without sum without static, okay, और सम विदाउट स्टैटिक, और मैंने यहाँ पे दिया सम फोर कमा फाइव, ठीक है। अभी ये क्या है, ये as a any type implicitly ले रहा है, ठीक है। फोर और फाइव को लेकर के ये क्या करेगा, रिटर्न कर देगा सम। बट यूज़र ने सपोज अगर कहीं स्ट्रिंग दे दी इसको, ठीक है, सम, तो ये क्या करेगा भाई, इसको कॉन्कैटिनेट कर देगा और दे देगा फोर सम। तो that is not a correct way, that is not a correct way, ये एक बग हो गया क्योंकि ये एक दो नंबर्स को इनपुट करा ही नहीं, मतलब दो नंबर्स को ऐड ही नहीं कर रहा है, ये तो एज अ स्ट्रिंग भी ले रहा है इसको। So this is called a bug. तो इस चीज़ को रिजॉल्व कैसे कर सकते हैं हम, हम बोल सकते हैं कि भाई ए जो है वो क्या हो, मेरा एक नंबर टाइप हो, और बी क्या हो, वो बी भी मेरा नंबर टाइप हो, और ये रिटर्न क्या करे, ये रिटर्न क्या करे, ये नंबर टाइप रिटर्न करेगा। जिसे हम जावा में लिखते हैं पब्लिक, पब्लिक इंट और फिर फंक्शन बनाते हैं जो कि इंट बताता है कि ये एक इंटीजर टाइप को रिटर्न करेगा। वैसे ही यहाँ पे हम क्या करते हैं कि ये रिटर्न टाइप बताएगा कि भाई ये कौन सा नंबर रिटर्न करने वाला है, ये रिटर्न बताएगा। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे उसने एरर को नहीं दिखाया, यहाँ पे ही दिखा दिया कि argument of type string is not assignable to parameter type number, यानी नंबर में आप स्ट्रिंग को असाइन नहीं कर सकते हो। तो जैसे ही मैं यहाँ पे फाइव लिखूंगा तो आप देखोगे कि ये एरर इन्फरेंस का जो एरर है ये हट जाएगा। सिमिलरली अगर आपका कोड कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा है तो आप यहाँ पे लिखोगे क्या, वॉइड, यहाँ पे आप लिखोगे वॉइड। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि फिर आपको ये रिटर्न टाइप नहीं होगा कि ये रिटर्न वॉइड हो गया, कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करेगा। ओके, सो आई होप इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। ए प्लस बी अगर मैं यहाँ पे कर दूँ, ठीक है, अब आप देख सकते हो कि इसने क्या किया, फंक्शन बना दिया, कंसोल डॉट लॉग कर दिया और सिमिलर चीज़ हो गई। अब आप इंडेक्स डॉट फाइल को जब आप रन कराओगे तो आप इसको four comma five plus nine कर देगा। लेकिन अगर इसी चीज़ को मैं स्टैटिक में ले जाऊं, अभी मैं इसको स्टैटिक में ले जा रहा हूं अगर, ठीक है, और मैं यहाँ पे इसको फोर की जगह पे मैं यहाँ पे कुछ भी और भी लिख दूँ सी डी सी, तो ये इसको लेगा ही नहीं क्योंकि ये एरर थ्रो आउट कर देगा। तो आई होप इस चीज़ को भी आपको समझ में आ गया होगा कि फंक्शन को कैसे इनिशियलाइज करते हैं। कोई आ, कोई नया फंडा नहीं है, बस आप में इसमें क्या है, टाइप चेकिंग को इन्वॉल्व कर दिया गया है, जिसमें आप बताओगे कि भाई ए नंबर टाइप का होगा, बी नंबर टाइप का होगा और क्या वैल्यू आपको इसको रिटर्न करानी है। तो this is why TypeScript is becoming famous, क्योंकि ये क्या कर रहा है कि बग्स को कम से कम किए दे रहा है। तो आई होप इतनी सारी चीज़ें जो भी मैंने यहाँ पे डिस्कस करी हैं आपको समझ में आई होंगी। If you have any confusion please let me know, I will try to resolve as soon as possible. And uh, any suggestion if you want to give you can put in the comments, आप कमेंट्स में पुट कर सकते हो कोई भी सजेशन आपको देना हो अगर। So thank you so much for watching this video guys, and subscribe my channel, and see you in the next lecture.